हे विनर्स, हीलिंग और हेल्थ सेक्टर के इतिहास की जो सबसे पावरफुल कुछ बुक्स है ना जो मैंने अपनी जिंदगी में पढ़ी, इन सब बुक्स को एक एक करके आपके साथ शेयर करूंगा और इसमें जो लर्निंग्स हैं वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा इस हेल्थ सीरीज के वीडियोस में। लेकिन आज जिस बुक की मैं आपसे बात करने वाला हूं वो है you can heal your life by Louise Hay. और आप सब जानते हैं कि ये कुछ मेरी चुनिंदा फेवरेट बुक्स में से एक बुक है। उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि louise hay न सिर्फ ये बातें हमें बताती हैं बल्कि इसके साथ साथ ये वो लेडी हैं जिन्होंने अपने कैंसर को खुद से हील किया, self healing से, अपनी डाइट से और अपनी मेंटल प्रोग्रामिंग से। तो क्या ये रिकमेंडेशन हमें देती हैं कि हम अपनी लाइफ में हर अपने फिजिकल चैलेंज को ओवरकम कर सकें, डिजीजेस को हील कर सकें, हेल्दी रह सकें और अभी वो डिजीजेस जो डिजीज बनी नहीं है, बीमारी बनी नहीं है, जो सिर्फ स्ट्रेस के लेवल पर दिमाग में घूम रही है, कैसे उसको खत्म कर सके, अपनी जिंदगी से उखाड़ फेंक सकें, इस वीडियो में शेयर करने वाला हूं। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहना मेरे साथ। और louise hay का ऐसा मानना है कि किसी भी बीमारी के पैदा होने के तीन सबसे मेजर कारण होते हैं, तीन, जिसमें से दो सबसे ज्यादा जरूरी और मेजर कारण होते हैं जिनको आज साइंस से भी हम समझ सकते हैं, जिसमें सबसे पहला है खाना, मतलब जो हम डाइट लेते हैं, और दूसरा है खाना, मतलब जो हम डाइट माइंड से लेते हैं। सिर्फ मुंह से ही नहीं खा रहे हैं, माइंड से भी कुछ विचारों को हम अपने अंदर ले रहे हैं, थॉट्स को प्रोड्यूस कर रहे हैं, अपने बिलीफ्स को डेवलप कर रहे हैं। जो सारा दिन रूमिनेशन चलती रहती है वो कहीं ना कहीं हमारे सेल्स पर इंपैक्ट डालती है। तो इस बुक में ऑथर बोलती है कि हर एक फिजिकल जो डिजीज है या फिजिकल चैलेंज है किसी भी तरह का, वो सबसे पहले माइंड में क्रिएट होता है। जैसे माइंड की परमिशन के बिना एक उंगली तक नहीं उठ सकती, ठीक उसी तरह माइंड किसी भी अनवांटेड चीज को ऐसे डिस्कवर नहीं कर सकता जब तक दिमाग उसकी इजाजत न दे। और बकायदा हर एक डिजीज के क्या एनर्जेटिक सिम्टम्स होते हैं, क्या वो you know commands होती हैं जो हम अपने माइंड को देते हैं, कॉज जिसको ऑथर ने बोला है क्या होते हैं जिसकी वजह से हम कोई भी डिजीज को डेवलप करते हैं। एक डिस्क्लेमर मैं यहाँ पर देना चाहूंगा और समझाना चाहूंगा आपको, अगर आप वाकई अपनी हेल्थ की जर्नी पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो, कि जिस तरह से मैं अक्सर अपने इवेंट्स में भी पार्टिसिपेंट्स को, लोगों को बोलता हूं कि जब मैं बोलता हूं ना, वो बोलते हैं सर इतना सारा काम किया, प्रमोशन नहीं मिला, सैलरी नहीं बढ़ी, तो मैं बोलता हूं कि यार जो आपने बढ़िया काम किया आपको उसका रिवॉर्ड लग रहा है सिर्फ सैलरी। ये जो नोट आपने छापे, मतलब आपने <laughs> मतलब ये जो नोट है आपको लग रहा है इसी के रूप में रिवॉर्ड मिलना चाहिए, लेकिन जो आपने अच्छा काम इस कुदरत को दे दिया है वो कुदरत अपने हिसाब से उसकी वाइब्रेशन को देख करके आपको रिवॉर्ड देती है। हो सकता है आपका इंक्रीमेंट ना लगाओ, हो सकता है सैलरी ना बढ़ी हो, लेकिन हो सकता है आपकी सेहत ठीक है, ये भी तो एक रिवॉर्ड है। हो सकता है आपको अच्छे लोग जिंदगी में मिल रहे हैं, ये भी तो रिवॉर्ड है। कोई दुआओं की शक्ल में आपको रिवॉर्ड दे देता हो। तो अब जिस तरह से यहां पर मेरे इस एग्जाम्पल से आप समझ पाएंगे कि जिस तरह से किसी अच्छे काम का रिवॉर्ड पैसे आप जानते हो, कुदरत नहीं जानती, कुदरत तो उसके बराबर की चीज जानती है, और पैसा तो किसी चीज का बड़ा छोटा रिवॉर्ड है। उससे बड़े बड़े रिवॉर्ड जब सेहत के रूप में, अच्छी you know खुशियों के रूप में, चेहरे पर स्माइल के रूप में मिलते हैं ना, उसकी कोई कीमत नहीं है। तो कहने का अर्थ यहां पर यह है कि जैसे आपने अच्छा काम किया, उसके बदले में कोई भी अच्छा रिवॉर्ड आपको मिलेगा। ठीक उसी तरह आपने कोई डिजीज के बारे में नहीं सोचा है, लेकिन आपने कोई नेगेटिव इमोशन के बारे में सोचा है जिससे रिलेटेड, जिससे कॉरेस्पॉन्डेंस डिजीज बॉडी डेवलप कर लेती है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स ऑथर बड़ी खूबसूरती से देते हैं और मैंने भी अपने जितने you know life में रिसर्च की उससे मैंने भी बहुत सारे कंक्लूजन्स निकाले जो अब आपके साथ शेयर करता हूं। louise hay बोलती हैं कि जिस इंसान ने अपनी जिंदगी का, अपने परिवार का बहुत ज्यादा बोझ उठा लिया, जिसको फाइनेंशियल प्रेशर इतना ज्यादा हो गया कि पूरे परिवार के कंधों की जिम्मेदारी मेरे कंधों के ऊपर आ गई है, वो बहुत जल्दी अपनी पीठ में दर्द डेवलप कर लेता है, कमर में दर्द होने लगता है, स्पेशली लोअर बैक में, कंधों में दर्द डेवलप हो जाता है, सर्वाइकल होने लगता है उस इंसान को जो पूरे परिवार की जिम्मेदारी उठा लेता है और वो इसके लिए रेडी नहीं था। ठीक उसी तरह वो इंसान जो अपनी जिंदगी के फ्लो को नहीं स्वीकार रहा है, लाइफ की अनसर्टेनिटी से घबरा रहा है, बहुत जल्दी उसके बाल उड़ जाते हैं। वो इंसान जिसको डीपेस्ट लेवल पर ग्रीफ मिला है, जिसको डीपेस्ट लेवल पर you know दर्द मिला है, ऐसा बोलते हैं ना, जिसकी आत्मा रोई है, वो इंसान कैंसर डेवलप कर लेता है। किसी ने ऐसा गलत किया उसके साथ कि उसकी अंदर आत्मा तक वो जो है हिल गई। तो अगर आपके पास माइंड में किसी भी तरह का कोई ग्रीफ रखा है, एंगर रखा है, सॉरो रखा है, नेगेटिव इमोशन है, किसी के प्रति हेट्रेड है, जेलसी है, या फिर बचपन का कोई पास्ट लाइफ का ऐसा ट्रॉमा है, किसी ने धोखा दिया बचपन में, किसी ने किसी किसी ने कुछ गलत किया, मोलेस्ट किया, गलत तरीके से हाथ लगाया, कोई बेकार का टच रखा हुआ है, कोई चाइल्डहुड पेनफुल मेमोरी रखी हुई है, उसको निकाल डालो। ऑथर बोलती हैं कि ये जब बहुत छोटी थी तो इनके फादर की डेथ हो गई, इनके मदर ने दूसरी शादी की, जो इनके स्टेप फादर थे वो इनके साथ बहुत गलत ट्रीट करते थे और बहुत छोटी उम्र में ही इनको रेप कर दिया गया, छोटी सी बच्ची। और जिस इंसान ने किया उसको पंद्रह साल की सजा हो गई, लेकिन ये बोलती है पंद्रह साल तक मैं ये डरती रही कि वो बाहर निकलेगा और फिर आकर के मुझसे बदला लेगा, फिर मेरे साथ कुछ गलत करेगा। और ये इतने सालों का डर धीरे धीरे एक्यूमुलेट होता रहा और वो जो डर से इंसान कंफ्यूज हो जाता है उसी डर से इनके सेल्स कंफ्यूज होकर के इनको बीमारी देते हैं। और जब पता चलता है कि ये साइकोसोमैटिक है, माइंड से क्रिएट हुई है, तो ये डॉक्टर को बोलती है कि मैं इसको खुद हील करूंगी, खुद से ठीक करूंगी, और इन्होंने वो करके भी दिखाया। तो इसके पीछे इमोशंस अलग अलग हैं, तो वो अलग अलग इमोशंस हमारी बॉडी के अलग अलग एरियाज को, अलग अलग पार्ट्स को प्रभावित कर सकते हैं, अलग अलग डिजीज को जन्म दे सकते हैं। अब इसको क्योर करने के लिए ऑथर बोलती हैं कि आपको एक सिक्स स्टेप फॉर्मूला फॉलो करना चाहिए। बेसिकली वो ऐसा इस बुक में नहीं बोल रही हैं, लेकिन ये मैंने उनके बहुत सारे you know podcast से, उनकी बुक से और बहुत अलग अलग जगह से उनके टॉक से ही कंक्लूजन निकाला। इसमें बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो इन सभी छह पॉइंट्स में मैं आपके साथ कवर कर दूंगा, जिसमें सबसे पहला पॉइंट जो आपके साथ शेयर करना चाहूंगा वो है कि लाइफ में कभी भी जब भी हम किसी फिजिकल चैलेंज का सामना कर रहे हैं तो परिवर्तन का विरोध मत करो। ये मत करो कि मुझे परिवर्तन नहीं चाहिए, मुझे मुझे चेंज नहीं चाहिए, क्योंकि जो इंसान चेंज को चेंज से डरता है ना, वो इंसान कभी भी अपने आप को ठीक नहीं कर पाता। तो सबसे पहले तो परिवर्तन से नहीं घबराना। इस सब चीज के लिए जो आपकी जिंदगी में चैलेंज आया है उसको ठीक करने के लिए एक बहुत बड़ा चेंज लेकर के आना पड़ेगा, बहुत बड़ा चेंज।
वो छोटा नहीं होगा। और इसी वजह से बहुत से लोग इसको क्विट कर देते हैं, उनको लगता है कि यार ये बीमारी ठीक है, ये जो परिवर्तन है ये ये कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकला जाता। लेकिन मेरे दोस्त, मैं जानता हूं अगर आप जिंदगी में किसी चैलेंज को फेस कर रहे हो तो आप इस परिवर्तन को जरूर से जरूर लेकर के आओगे, और इस बात का मुझे प्रॉमिस भी कर देना। तो इसके बाद ऑथर बोलते हैं कि अगर आप अपने आप को ठीक करना चाहते हो, और ये बुक के स्टार्टिंग में ही सबसे पहले चैप्टर्स में ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज ऑथर बता देती हैं कि all diseases comes from the state of unforgiveness. मुझे नहीं पता आपको दिख रहा है या नहीं, आई होप दिख रहा होगा। All diseases comes from the state of unforgiveness. Author कहती हैं कि अगर आपको ठीक होना है, और अ कोर्स ऑफ मिरेकल में भी सबसे जरूरी बात यही बोली गई है कि अगर आपको ठीक होना है तो सबसे पहले ये ढूंढो कि आपको किसको माफ करना है, और जितने बड़े लेवल पर ठीक होना है उतना बड़ा व्यक्ति ढूंढो जिसको सबसे ज्यादा जरूरत है माफ करने की। आप खुद को आजाद नहीं कर सकते जब तक आप किसी दूसरे को आजाद नहीं करोगे अपने दिमाग से। अब जिस भी इंसान को ऑथर ये बात बोलती, या अगर मैं आपको ये बोलूं कि माफ कर दो यार, वो जिसने भी गलत किया, जो भी गलत किया, तो सबसे पहली बात निकल के आएगी यार आपको क्या पता कितनी बड़ी गलती की है। तो ऑथर वाली ही सेम बात मैं भी अपने पार्टिसिपेंट्स को बोलता हूं, तो ठीक है फिर मत करो, कोई बात नहीं। अगर आपको आपको वो उतनी बड़ी दिक्कत नहीं दे रही तो कोई बात नहीं, रखो दिमाग में। कई लोग उसी you know event का, उसी चीज का अपने दिमाग में रस भी लेते रहते हैं कई बार। लेकिन अगर आपकी बीमारी उससे ज्यादा बड़ी है, अगर क्योंकि ये फॉरगिवनेस जो है ये किसी दूसरे के लिए नहीं है, आपकी गलतफहमी है कि किसी दूसरे को माफ करके मैं आजाद कर रहा हूं, अरे नहीं, ये फॉरगिवनेस देके यानी किसी दूसरे को माफ करके आप सबसे पहले खुद को आजाद करते हैं। हम अपने माइंड को आजाद करते हैं, रिलैक्स करते हैं कि जो हुआ ठीक है, कोई कर्मा था, किसी भी किसी तरीके से, मैं कोई स्पेसिफिक बात नहीं बता रहा हूं, किसी तरीके से जो आपको अच्छा लगे उससे दूसरे इंसान को आजाद कीजिए, माफ कीजिए और कहिए कि इससे मुझे बहुत बड़ी लर्निंग मिली है, मेरी जिंदगी में मिलनी जरूरी थी, इसीलिए मेरे पास ये मौका या ये इंसान या ये इंसिडेंस या कुछ ऐसे जिंदगी में आया था। माफ कीजिए, आगे बढ़ जाइए। आप देखेंगे ऑथर ने ये बिल्कुल अमेजिंगली पावरफुल बात बोली है, और ऐसा मेरे पार्टिसिपेंट जो हमारी लाइव वर्कशॉप्स में आते हैं वो जब ये करके देखते हैं ना खुद से कि हाँ यार मैंने माफ किया, तो वो कहते हैं यार दो तीन दिन के अंदर कुछ चमत्कार होने लगा, दिमाग इतना रिलैक्स होने लगा जो सारा दिन भरा रहता था। अरे मेरे दोस्त, घर में एक दिन पुराना कूड़ा कचरा किचन का वो वो वेस्ट जो है हम नहीं रखते हैं क्योंकि अगले दिन बदबू आने लगती है। पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल पुरानी चीजें लोगों ने यहां भर के रखी हुई हैं अपने फ्रंटल लोब में। वो 1982 में 27 जनवरी वाले दिन ऐसा हुआ था, 2003 में उसने मेरे साथ ऐसा किया था, 25 जनवरी 2016 को मेरे साथ ऐसा किया हुआ था, कोविड आ गया था तो मैंने ये देखा था। अरे जितनी भी ये चीजें पड़ी हैं, किसी ने जो किया था उसको निकाल फेंको, इतनी डेट्स याद करने की जरूरत नहीं है, इन सबको निकालो, दिमाग को लाइट करो थोड़ा सा। और ये सबसे पहला तरीका है अपनी किसी भी डिजीज को हील करने का। जब तक किसी को माफ नहीं करेंगे तब तक दिमाग से वो चीजें निकलेंगी नहीं, और आपको लग रहा है कि वो सिर्फ एक थॉट है, लेकिन वो सड़ा हुआ कचरा है जिसको दिमाग से नहीं निकाला है, वो अभी भी दिमाग में पड़ा हुआ बदबू दे रहा है। तीसरी चीज जो मुझे इनसे सीखने को मिली कि अगर आप ठीक होना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे जरूरी स्टेप है सेल्फ लव।
खुद से मोहब्बत करना। कितनी उम्र गुजर गई कि खुद खुद का पता ही नहीं है, खुद का नाम तक लेकर नहीं पुकारा कभी, खुद के बारे में ये नहीं पता अरे मेरे मेरा कोई फेवरेट कलर भी है, मेरे को कोई फेवरेट फ्रूट कोई है, मेरा कोई खाने की चीज कोई बहुत ज्यादा पसंद है, अपने से कभी बात ही नहीं की है किसी इंसान ने। तो जब बात ही नहीं की है तो लव तो एक बहुत दूर की बात है। तो ऑथर कहती हैं कि अगर ठीक होना है तो सबसे पहले खुद से मोहब्बत करनी पड़ेगी, अपनी वर्थ पहचाननी पड़ेगी, क्योंकि बहुत से लोग जो ये डिजीज या अपनी बॉडी में किसी गलत चीज को डेवलप कर लेते हैं, उसका एक बहुत बड़ा कारण ये भी होता है कि अनवर्दीनेस की फीलिंग है उनके पास। उनको बचपन में ठीक ट्रीट नहीं करवाया गया, उनके साथ गलत व्यवहार किया गया, हमेशा बोला गया अरे तुम क्या कर सकते हो, तुमसे नहीं होगा, या कोई लड़की है तो उसको बोला गया अरे लड़कियां नहीं ये कर सकती हैं, या कोई लड़का भी है तो उसको बताया गया अरे तेरे बस का नहीं है, ये क्या कर रहा है, ऐसे थोड़ा बनती है चीजें, नंबर लेके आओ बढ़िया। सिर्फ और सिर्फ एक चीज पर फोकस किया गया जिंदगी में कि कैसे तुम बढ़िया मार्क्स ले आओ। उसके अलावा कभी शायद बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको प्यार मिला ही नहीं, और ये प्यार की जो कमी है ये आप पूरी कर सकते हो आज अपने आप को खुद से मोहब्बत करके, सेल्फ लव देके। और ऑथर इसके लिए एक बहुत खूबसूरत चीज बताती हैं, करना जरूर, और अगर ना मजा आए ना पहली बार में, अगर आपको इससे ना रिजल्ट मिले तो वापस आके इस वीडियो को चार बार डिसलाइक करके जाना। ऑथर बोलती हैं कि मिरर में देखो और मिरर में देख करके अपने आप को बोलो आई लव यू Anurag. मतलब मतलब ये तो मेरा नाम है, अब आप अपना नाम जरूर लेकर के बोलो जो भी आपका नाम है कि आई लव यू. बहुत दिन हो गए तुमसे मुलाकात नहीं हुई, क्या चेहरा है, क्या ग्लो है चेहरे पे, चलो आज कहीं बाहर घूम के आते हैं, कुछ एक अच्छा सा you know facial treatment लेकर के आते हैं। <laughs> मजाक कर रहा हूं, लेकिन जितना हो सकता है आप अपने आप को पैम्पर कीजिए, अपने साथ एक कनेक्शन स्ट्रांग होगा, और जहां अपने साथ कनेक्शन स्ट्रांग होगा ना, वहां खुद की एक वर्थ रियलाइज होगी कि अरे हाँ यार मैं भी तो एग्जिस्ट करता हूं। बहुत सी लेडीज ने पूरे परिवार के भागदौड़ के चक्कर में खुद को खो दिया, बहुत से मेल्स ने अपने परिवार के बर्डन के चक्कर में कि मुझे ये भी करना है, ये भी करना है, ये भी कमाना है, क्योंकि मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसके चक्कर में अपने आप को खो दिया। अरे अपने आप को पा लिया जिस दिन आपने, आप देखोगे बाकी सभी गलत चीजें आपका दिमाग और आपकी बॉडी छोड़ करके भागने लगेंगी। और जिस दिन खुद को पाया आप अपनी कीमत समझने लगोगे, और जिस इंसान ने अपनी कीमत समझ ली, यही तो खुद से प्यार करना है, सेल्फ लव में जाना है। अपने आप से प्यार करो मेरे दोस्त, और ये मिरर टेक्निक जरूर करना, और अगर आप करो तो मुझे कमेंट करके भी बताना कि हाँ हम इसको रिलीजियसली फॉलो करेंगे। और मैं ये नहीं कह रहा हूं कि किसी को डिजीज है, इनफैक्ट ये हर इंसान को करनी चाहिए, क्योंकि आपके न्यूरॉन्स को एक पॉजिटिव सिग्नल देती है, सेल्फ कनेक्टिविटी एस्टैब्लिश करती है। और यकीन मानना ये छोटा सा एक पागलपन भी है जो इंसान को कर लेना चाहिए, जो हमें बच्चा बना के रखता है। नहीं तो इस you know मैच्योर लोगों की दुनिया में हम कहीं ना कहीं खो गए हैं। अंदर अभी भी वो तीन चार साल पांच साल पुराना छोटा एक बच्चा बैठा हुआ है जो अभी भी कहीं वो बच्चे वाली चीजें डिमांड करता है, चाहता है, लेकिन हमने उसको देनी बंद कर दी है। नेक्स्ट ऑथर कहती हैं कि अगर आप अपने आप को हील करना चाहते हो तो प्रेजेंट मोमेंट में आ जाओ।
क्योंकि उन्होंने नोट किया कि जितने लोग अपनी लाइफ में या अपने माइंड में या अपनी बॉडी में किसी भी तरह का कुछ गलत चीज लेकर के बैठे हैं, वो प्रेजेंट मोमेंट में है ही नहीं। वो जी रहे हैं उस पास्ट में जो 20 साल, 15 साल, 10 साल, 4 साल, 25 साल, 50 साल पुराना पास्ट है। वो जो सड़ गया है, गंद पड़ा हुआ है दिमाग में, वो उसी में आज भी, उसी की बदबू में अभी भी अपने आप को इंटरमिंगल कर रहे हैं। और बहुत से लोग इस प्रेजेंट को प्रीसेंट समझ करके, पहले से भेजा हुआ पास्ट समझ करके इसी पास्ट में जीते जा रहे हैं। लेकिन ऑथर कहती हैं कि आज में जियो और जिस भी कंडीशन को आप फेस कर रहे हो, सपोज करो किसी की हेल्थ अच्छी नहीं है, तो वो अपने आप को प्रेजेंट में ये बोले अपने आप को कि I am completely healthy या I am becoming healthier. अब इसका ये मतलब नहीं है कि मैं यहां पर आपको कोई लॉ ऑफ अट्रैक्शन सिखा रहा हूं। इसका मतलब यह है कि इस ऐसा करने से आपका एक कनेक्शन, क्योंकि जो आपकी डिजीज है, आप अगर उसको ये सोचो कि वो पास्ट में कहीं रह गई और आज मैं अपने आप को हेल्दी फील करता हूं, तो अगर आप इस एफर्मेशन को अपने आप को दो कि I am healthy या I am becoming healthier, और यही मिरर एक्सरसाइज के साथ आप करो, तो आप देखोगे आपके न्यूरॉन्स में चेंज आने लगेगा। क्योंकि हमारा दिमाग इमेजिनेशन में और रियलिटी में फर्क नहीं करता है। जब इसने कुछ गलत सोच करके डिजीज तैयार की है तो कुछ अच्छा सोच करके उसको ठीक भी तो कर सकता है। तो वो अच्छा होने की सबसे अच्छी स्टेट तो यही है कि मैं ठीक हो चुका हूं। सबसे अच्छी स्टेट तो यही है कि I am wealthier, मेरे पास पैसा है। और आप कहोगे जी उससे आ थोड़ा जाएगा, नहीं आने दो, कोई बात नहीं, दिमाग को थोड़ी देर के लिए ये आभास तो कराओ कि मेरी करंट की रियलिटी ये है, ताकि वो उसके हिसाब से केमिकल्स प्रोड्यूस करना शुरू करे। तो प्रेजेंट मोमेंट में आ जाओ, ये बहुत बड़ी हेल्प करता है आपको, आपकी डिजीज को, आपकी लाइफ को, आपके स्ट्रेस को फाइट करने में। क्योंकि आप नोट करना कि जब भी हमारी जिंदगी में कोई चैलेंज होता है, हम प्रेजेंट से कट हो जाते हैं और सीधा पहुंच जाते हैं उस पास्ट में 5 साल, 10 साल, 20 साल, 50 साल पहले। नेक्स्ट और बहुत पावरफुल चीज है Mental Detox. और आपको पता है कि मैं भी अपने कई, अ, you know events में, फ्री इवेंट्स में Mental Detox लोगों को करवाता हूं, जहां पर मैं एक एक्सरसाइज लोगों को देता हूं कि कैसे वो अपने दिमाग से चीजों को बाहर निकाल सकते हैं, कैसे वो अपने फ्यूचर टाइमलाइन को देख सकते हैं। बड़ी अमेजिंग एक्सरसाइजेज इस इवेंट में करवाता हूं। बहुत से लोग, सैकड़ों लोग तो बार-बार भी इस इवेंट को अटेंड करते हैं। अगर आपने अभी तक नहीं किया, तो अगर नहीं किया, आज तक नहीं किया, तो फॉर्म डिस्क्रिप्शन में फ्री फॉर्म है, उसको फिल कर देना। वो इवेंट जब भी होगा उसका मेल आपके पास तब आ जाएगा। और अगर नहीं तो मेरी एक बात को समझो कि Mental Detox करने का सबसे अच्छा तरीका है कैथार्सिस। उसके दो चीजें बड़ा क्विकली आपको बता देता हूं। सबसे अच्छा तरीका तो यह है कि माइंड में अगर कोई भी नेगेटिव थॉट हो, किसी भी तरह की प्रोग्रामिंग रखी हो, कोई बिलीफ हो, कोई पास्ट की पेनफुल मेमोरी हो, तो उसको लिखना शुरू कर दो पेपर के ऊपर। जितनी डिटेल में लिख सकते हो, जो जो वर्ड्स लिख सकते हो, जो जो साउंड्स लिख सकते हो, सब लिखना शुरू कर दो। और थोड़ी देर में आप देखोगे कि वो पेपर भरता जाएगा। उस दिन ऐसा हुआ था, जो डेट दिमाग में उसको लिखो बकायदा, उसमें पता है कि कौन से कपड़े डाले थे वो भी लिखो, माइंड से निकालो। अब वो क्यों माइंड में विध्वंस मचा रही है और क्यों हमारी बॉडी में भी डिजीज क्रिएट कर रही है, क्योंकि अभी तक हमने उस कचरे को बाहर निकाला ही नहीं है।
सबसे पहला तरीका है वॉमिट ऑन पेपर, कागज पे उल्टी करो, यानी कागज पे उस चीजों को निकालो और निकालने के बाद उसको पढ़ना नहीं होता, ना ही किसी को पढ़वाना होता है। सिंपली उसको कट कर दो कैंची लेके सिजर से, या फिर उसको जला करके किसी डस्टबिन में डाल दो। ये आपके माइंड को एक बहुत पावरफुल सिग्नल देता है कि मैंने अपने अंदर से कुछ बाहर निकाला और बाहर निकल के वो खत्म भी हो गया। <laughs> कई लोगों को ये साइकोलॉजिकल बातें समझ में नहीं आती, स्पेशली मेन स्ट्रीम मेडिसिन वालों को। उनको लगता है कि यार दवाई लेने से ही चीजें ठीक होती हैं। मेरे दोस्त, दवाई लेने से शायद ये चीजें कभी भी नहीं ठीक होती, क्योंकि मैंने बहुत से लोगों को जो स्ट्रेस डिप्रेशन में दो से चार गोली, चार से आठ गोली और आठ से सोलह गोली तक पहुंचते देखा है, लेकिन किसी को भी उससे बाहर आते हुए नहीं देखा जब तक कि वो अपने माइंड की प्रोग्रामिंग को ना बदले, जब तक कि वो कैथार्सिस और ये डिटॉक्स के प्रोसेस को, सीबीटी की टेक्निक्स को अपने दिमाग में ना लगाए, तब तक इसको करना जरूर बहुत पावरफुल चीज है। सबसे पहले उसको लिखो, लिखने के बाद उसको खत्म कर दो। दूसरा, अगर कोई भी मोमेंट नेगेटिव इमोशन का आपको ध्यान आए तो उस इमोशन को अपने माइंड के आउटर लेवल पर, अपने यहां, यहां पर सोचो और देख करके उससे जो भी इमोशन आपको आता है, हंसना आता है, रोना आता है, जेलसी आती है, ग्रीफ आती है, उसको निकाल दो। अगर रोना आता है तो रो दो, कोई बात नहीं, क्योंकि वो रोना एक नेगेटिव इमोशन नहीं है, नेगेटिव स्टेट नहीं है, बल्कि वो वेंट आउट का प्रोसेस है, बाहर निकालने का एक प्रोसेस है जो आपके इमोशंस को दिमाग से बाहर निकाल रहा है। उससे भी ज्यादा Mental Detox करना हो, हमारे इवेंट में आ जाइए, फ्री होता है, लिंक डिस्क्रिप्शन में। आखिरी चीज जो आपको अपने ऊपर अप्लाई करनी है अभी के अभी, ये सबसे पावरफुल टेक्निक है और इसको कहते हैं विजुअलाइजेशन। यही वो टेक्निक है जिससे डॉक्टर जो डिस्पेंजा, जिसे अपनी प्लेसिबो में बताते हैं, जिसे बिकमिंग सुपर नेचुरल में बताते हैं, और जो डिस्पेंजा ने कितने ऐसे लोगों की इंटरनल स्टेट को बदला, louise hay ने अपनी इंटरनल स्टेट को बदला, एनाटॉमी ऑफ इलनेस में नॉर्मन कजन ने अपनी इंटरनल स्टेट को बदला, और ये है विजुअलाइजेशन। कि आप विजुअलाइज कीजिए जो भी प्रॉब्लम आपको फेस हो रखी है। मान लो सपोज करो किसी की आर्टरीज ब्लॉक है, तो वो ऐसा विजुअलाइज करे और अपनी आर्टरीज तक इस सिग्नल को भेजे कि मेरी आर्टरीज में एक फ्लो जो है क्रिएट हो रहा है, मेरी आर्टरीज ओपन हो रही है, मेरी आर्टरीज में फ्लो क्रिएट हो रहा है। और जब हम ऐसा विजुअलाइजेशन करते हैं तो हमारी बॉडी ठीक उस विजुअलाइजेशन को रिस्पॉन्स देती है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि हमारा माइंड इमेजिनेशन और रियलिटी में फर्क नहीं करता। अगर आप किसी भी चटकारेदार चीज के बारे में मुंह में सोचते हैं, झट से पानी आ जाता है, वो असली में तो नहीं है, बॉडी ने रिएक्ट कैसे किया? क्योंकि बॉडी को पता ही नहीं चला कि वो असली था या नकली था, इमेजिनेशन था। सपने में जब आप डरते हो वो इमेजिनेशन होता है, लेकिन बॉडी पूरा डर का रिएक्शन देती है, पसीना आ जाता है, पेल्पिटेशन होती है, कई बार लोग कांप भी रहे होते हैं, वो तो इमेजिनेशन था, बॉडी ने असली में रिएक्ट कैसे किया? क्योंकि बॉडी को पता ही नहीं कि वो इमेजिनेशन था, ड्रीम था। ठीक उसी तरह जब आप डीप ट्रांस में जाके एक बढ़िया सा मेडिटेशन म्यूजिक लगा के अपनी उस चीज को विजुअलाइज करते हो जो करंट चीज को, चैलेंज को आप फेस कर रहे हो कि वो ठीक हो चुका है और वहां पर एक फ्लो बन रहा है लगातार, उस ऑर्गन को देखते हो ठीक होता हुआ, अपनी मेंटल स्टेट को देखते हो, अपनी हैप्पीनेस को देखते हो कि मैं खुश हूं, ऊपर वाले का शुक्र अदा करते हो, तो ये सब चीजें धीरे धीरे आपकी बॉडी पर इंपैक्ट डालना शुरू कर देती हैं, क्योंकि थोड़ी देर के लिए ही सही आपने अपनी मेंटल स्टेट को बदला।
और ये बदल के सैकड़ों नहीं, हजारों नहीं, बल्कि लाखों लोगों ने अपनी जिंदगी से कई बीमारियों को, स्ट्रेस को, टेंशन को, डिप्रेशन को खत्म किया है। और अगर आपको इसमें कन्विक्शन हो, क्योंकि अगर आपको इसमें यकीन आया, अगर आपको थोड़ा सा भी इसमें दो परसेंट रिजल्ट मिला तो आप चमत्कार कर दोगे। लेकिन अगर आपको कन्विक्शन नहीं है, अगर आपको लगता है कि नहीं यार ये चीजें नहीं, सिर्फ दवाई ही काम करेगी, तो भी कोई बात नहीं, दवाई बहुत जरूरी है। जो भी मेडिसिन आप ले रहे हैं वो लेते रहिए, उसके साथ साथ इन techniques को यूज कीजिए, क्योंकि ये किसी का ऑल्टरनेट नहीं है। मैं कभी भी ये नहीं कहता कि जो ट्रीटमेंट कर रहे हो वो छोड़ दो, उसके अलावा इसको करना शुरू कर दो, नहीं। जब इससे आपको रिजल्ट मिलेंगे तो वो अपने आप आप कम कर देंगे। ये आपके इंटरनल सेल्फ आपको बताएगा, Anurag Rishi नहीं बताएगा। आप खुद से खुद को बताओगे कि हाँ अब मुझे ये चीजों को कम कर देना है। विजुअलाइजेशन करो, पॉजिटिव, अमेजिंग, बेहतरीन, जो कि हम अपने Mental Detox में भी करवाते हैं। सेशन बिल्कुल फ्री है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप हमारी हीलिंग वेलनेस की एक रिट्रीट को, जो कि तीन दिन की वर्कशॉप होती है, उसे ज्वाइन करना चाहते हैं, जो कि Paid है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दोनों को चेक कीजिए। और अगर नहीं तो कोई बात नहीं, इन वीडियोस को रेगुलरली चेक करते रहिए, क्योंकि यहां पर भी जो ट्रांसफॉर्मेशन मिलता है वो कहीं और नहीं मिलेगा। और यकीन मानना, मैं आपको तब तक छोड़ने वाला नहीं हूं जब तक आप अपनी जिंदगी को रियली, अमेजिंगली, पावरफुली, फैंटागोरिकली, मैजिकली ट्रांसफॉर्म नहीं कर लेते।